Hello friends, Bihar civil court 2022 को लेकर एक साल से ज़्यादा हो चुके हैं, peon and clerk exam date अभी तक नहीं आया। इसको लेकर लगातार चैटबोर्ड पर मैसेज आते रहते हैं कि एग्ज़ाम कब तक लिए जाएंगे और इसको लेकर कुछ डेट और मंथ भी सुझाव किए जाते हैं। ऐसा चल रहा है इंटरनेट के ऊपर, क्या ये डेट सही है, इसको लेकर लगातार कंफर्मेशन मांगे जाते हैं। वो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे इसी चीज़ को लेकर कि एग्ज़ाम कब तक लिए जा सकते हैं, अप्रैल में या मार्च के महीने में, मार्च अप्रैल मई को किस महीने में लिए जा सकते हैं, क्या पॉसिबिलिटी है, इसके ऊपर बात करेंगे। और काफ़ी हद तक इस वीडियो से आप ये चीज़ें समझ जाएंगे कि आपका एग्जाम डेट को लेकर अब भी क्या चल रहा है। तो चैनल पर आप रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। यहाँ पर एक अभी हाल ही में court reader cum deposition writer के एग्जाम हुए और स्टेनोग्राफर के एग्जाम हुए। अब ये भी एग्जाम किस तरह से लिए गए आप सभी लोग लगभग लगभग थोड़ी बहुत आपको आइडिया ज़रूर होगा। यहाँ पर जैसे एक पटना हाई कोर्ट है, पटना हाई कोर्ट के स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग रखे जाते हैं, स्टैंडिंग कमेटी के मीटिंग रखे जाते हैं। ये स्टैंडिंग कमेटी के मीटिंग मंथ में पंद्रह दिन पर बुलाए जाते हैं, ठीक है। और ये पंद्रह दिन के बाद ही एक जैसे ये यहाँ पर काम हो गया। अब यहाँ पर एक सिलेक्शन कमेटी बनाई गई है जो छः सदस्यीय कमेटी है, छः सदस्यीय एक सिलेक्शन कमेटी बनाई गई है और इनको काम ये दिया गया है Patna high civil court, Bihar civil court के deposition writer, stenographer, clerk and peon के एग्जाम के जो भी कैंडिडेट लोग अप्लाई कर रहे हैं उनका एग्जाम ऑर्गेनाइज करना, किस तरह से इस पोस्ट को फुलफिल बनाया जाए, फुलफिल किए जाएंगे, किस तरह से इनके मेरिट तैयार की जाएगी और किन कंपनियों को ये एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए दिए जाएंगे, ये सब कुछ निर्णय ये छः सदस्य सिलेक्शन कमेटी ली जाए लेगी। और यहाँ पर ये छः सदस्य सिलेक्शन कमेटी के पास एक लिमिटेशन ये है, जो भी ये ड्राफ्ट बनाएंगे, जो भी इस प्रोसेस को पूरा करने के लिए जो भी इनके पास आइडियाज़ होंगे, जिस तरह से फुलफिल करेंगे, इसको कंफर्मेशन के लिए, इसका एक बार फिर से वेरीफाई के लिए यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजी जाएगी। अब ये लेटर स्टैंडिंग कमेटी के पास जाएंगे, इसके ऊपर बैठक होंगे, दिन जाकर पंद्रह दिन के बाद इसके ऊपर बैठक ली जा रही है। फिर यहाँ पर ये ज़रूरी भी नहीं है कि ये जो भी छः सदस्य सिलेक्शन कमेटी ने जो भी निर्णय लिया इसके ऊपर अप्रूवल मिल जाए। यदि अप्रूवल मिल जाते हैं तो आपका डेट निकल कर आ जाएगा और यदि अप्रूवल नहीं मिलते तो आपको किसी भी तरह का डेट, अब यही लगातार एक साल से चल रहा है, एक साल से ज़्यादा हो चुके हैं। अब ये भी डिपोजिशन राइटर, स्टेनोग्राफर, इसका भी कुछ, कुछ इसी तरह से एग्जाम डेट कंफर्म किए गए थे। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ा इशू है जिसकी वजह से जैसे बिहार एसएससी का आप देखते हो, बिहार एसएससी पूरी तरह से आज़ाद है कि जहाँ पर इनका काम ही सिर्फ लोगों को सेलेक्ट करना उन विभागों के लिए जहां पर ज़रूरत है। अब इनका काम bihar civil court का ये काम नहीं है, ये एडिशनल काम है, और जिसकी वजह से यहाँ पर ये आ, पिछले भी जितने भी रिक्रूटमेंट आपने देखा तो वहाँ पर भी डिले आपको देखने को मिला। अब जो भी कमेंट आते हैं, जो भी लगातार चैटबॉट के ऊपर मैसेज आते हैं, यहाँ पर मैं, मैं उनसे सजेस्ट यही करना चाहूँगा कि आप जिस फॉर्म को अप्लाई कर रखा है यहाँ पर आपको इस तरह के डिले लगातार देखने को मिलेंगे। यहाँ पर हम लोग बात कर लें कि मार्च में हो सकते हैं, तो मार्च भी कंफर्म आपका नहीं रहेगा, क्योंकि अब जब तक ये छह सदस्य सिलेक्शन कमेटी कोई भी मंथ इस मंथ में लेने का प्लान कर रही है, अब इसको अप्रूवल के लिए then जाकर यहाँ पर अप्रूवल मिलेंगे, फिर यहाँ से एक लेटर जारी किए जाएंगे सभी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास। अब ये district administration exam centre confirm करेगी, एग्जाम सेंटर प्रिक्योर करेगी, then जाकर ये लेटर फिर से वापस आएगा छह सदस्य कमेटी के पास। फिर ये छह सदस्य कमेटी पटना हाई कोर्ट के पास भेजेगा कि हाँ मेरा डेट यानी मान के चलें 21 मार्च को यहाँ पर एग्जाम सेंटर मिल रहे हैं, एग्जाम सेंटर कंडक्ट कर, अब यहाँ पर अप्रूवल आएंगे, then जाकर किसी भी तरह का आपको नोटिस bihar civil court के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आएंगे। तो यहाँ पर आपको इंतज़ार करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। तो अब भी के समय में बात करें, अब भी के अभी बात करें तो कोई भी डेट, चाहे मार्च हो, चाहे अप्रैल हो, चाहे मई हो, चाहे जून हो, कोई भी मंथ कंफर्म नहीं है कि आपका Bihar civil court clerk and peon के एग्जाम कब तक लिए जाएंगे। एक रफ आइडिया के लिए, खुद को संतोष देने के लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा आप सभी को कि bihar civil court का आप मान के चल सकते हो कि मार्च के महीने में आपका किस्मत सही रहता है तो मार्च लास्ट तक आपका कुछ हो सकता है। ज़्यादातर आप मान के चलो कि अप्रैल में ही कुछ निकल कर आएगा, क्योंकि जब भी स्टैंडिंग कमेटी की बैठक होगी then वहां पर निकल कर आएगा, जो जनवरी में ही निकल कर आएगा। जनवरी में क्या डेवलपमेंट होते हैं, क्या किए गए हैं जनवरी में, एग्जाम सेंटर प्रिक्योरमेंट को लेकर लेटर जारी किए गए हैं या नहीं किए गए हैं, एग्जाम सेंटर कंफर्म हुआ या नहीं हुआ, जो भी निकल कर आएगा जनवरी और फरवरी के महीने में ही ये चीज़ कंफर्म होंगे, क्योंकि इसके बाद ही एग्जाम डेट के नोटिस आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर डाले जाएंगे कि हाँ इस मंथ का डेट कंफर्म कर लिए गए और इस मंथ के इस डेट को आपका क्लर्क एंड पियून के एग्जाम लिए जाएंगे। तो अभी के लिए जितने लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई कर रखा, जितने लोग लगातार मैसेज करते रहते हैं, तो मैं उनसे सजेस्ट यही करूंगा कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपके पास और भी अदर ऑप्शन है, जो वैकेंसीज आ रहे हैं उनके ऊपर फोकस करें। bihar civil court के ऊपर फोकस आपको करने की ज़रूरत है, पर यहाँ पर मैं ख्याल, मेरे ख्याल से बस आपको सब्र के साथ इंतज़ार करना पड़ेगा। आपके पास यदि है सब्र थोड़ी सी तो आपको इंतज़ार करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। आप जितना भी ज़्यादा हो हल्ला हो जाए, यहाँ पर bihar civil court के पास, सिलेक्शन कमेटी के पास, इनके स्टैंडिंग का Patna high court standing committee के पास, इनके पास भी लिमिटेशन है और इनकी भी कुछ जो लिमिटेशन है, इस लिमिटेशन की वजह से यहाँ पर इनके बीच कोऑर्डिनेशन बहुत ज़्यादा स्लो है और कोऑर्डिनेशन स्लो होने की वजह से ये जो प्रोसेस है आपको डिले ही देखने को मिलेगा और एग्ज़ाम डेट कंफर्मेशन को लेकर हमें बहुत इंतज़ार करने होंगे। शायद जनवरी में भी ये कंफर्म हो पाए कि अब मार्च में एग्ज़ाम होगा या अप्रैल में, ये भी कह पाना पॉसिबल नहीं है कि आपको मार्च अप्रैल भी कंफर्म हो जाए। जो भी कंफर्मेशन मिलेगा, जहां तक मुझे लग रहा है फरवरी लास्ट तक आपका एग्जाम मंथ कंफर्म होगा कि हाँ हम इस डेट को एग्जाम ले रहे हैं Bihar civil court clerk and peon को, तब जाकर आपको कंफर्मेशन मिलेगा। मार्च जनवरी के मंथ में उम्मीद लगभग लगभग ना के बराबर है कि हाँ एक रफ आइडिया आपको शायद कुछ निकल कर आ जाए, वो अलग बात है, नहीं तो आपको इंतजार इंतजार शायद फरवरी या मार्च के पहले वीक तक करना पड़ेगा कि एग्जाम डेट किस मंथ में तय किए गए। अभी के लिए कोई भी डेट जो भी आप इंटरनेट के ऊपर जो भी आप चैट चैटबॉट में मंथ सजेस्ट कर रहे हो, जो लगातार के चैटबॉट में मैसेज थे अप्रैल और मार्च के महीने का जिक्र किए जा रहे थे, ये मंथ अभी तक कंफर्म नहीं है। हाँ, ये पॉसिबिलिटी है कि मार्च अप्रैल के महीने में लिए जा सकते हैं। अब इसके कंफर्मेशन आपको फरवरी और मार्च के पहले वीक में ही हो पाएगा। फरवरी में ही ज़्यादातर चांसेस होंगे कि कंफर्म हो जाए कि हाँ आपका एग्जाम डेट किस डेट को रखे जा रहे हैं। तो चलिए उम्मीद करता हूँ जितने लोग के भी जो भी डाउट है अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है और जिसके दम पर हम लोग ये बता सके कि हाँ इस डेट को लिया जा रहा है, तो मैं सजेस्ट यही करूँगा इंतज़ार करो आप, सब्र रखो आप, अपने प्रिपरेशन के ऊपर आप ध्यान दो। जो है यही है, जो डिले होना है वो होकर ही रहेगा, क्योंकि इनके बीच में कोई कोऑर्डिनेशन है नहीं और ये कोऑर्डिनेशन की वजह से आपको लंबा समय इंतज़ार करना ही पड़ेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।